तेजस्वी यादव गांधी मैदान में हाथ उठाकर अभ्यर्थियों से पूछते हैं कि बताइए आप लोगों को कैसी सरकार चाहिए, नौकरी वाली सरकार चाहिए या फिर हिंदू मुस्लिम वाली सरकार चाहिए। और तेजस्वी यादव जैसे ही मंच से ये बात पूछते हैं, सारे अभ्यर्थी हाथ उठाकर कहते हैं नौकरी वाली सरकार चाहिए। और अगर कल आप गांधी मैदान में मौजूद होते तब आपको एक ऐसा नजारा देखने को मिलता जो नजारा शायद ही कभी बिहार वालों को देखने को मिला होगा। तेजस्वी प्रसाद यादव इसके बाद अंग्रेजी में कहते हैं कि we have to focus on the quality of education, और महज एक लाइन अंग्रेजी में सुनकर गांधी मैदान में मौजूद अभ्यर्थी तेजस्वी यादव के लिए जिंदाबाद का नारा लगाने लगते हैं। और उसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं हम लोग मिशन और विजन के तहत काम कर रहे हैं और हमारा मिशन और विजन सिर्फ इतना है कि हमको कैसे भी बिहार को अग्रणी राज्य की श्रेणी में खड़ा करना है। कल तेजस्वी प्रसाद यादव और नीतीश कुमार की सरकार का ऐतिहासिक दिन था, ऐसा ऐतिहासिक दिन जिसके भाषण अभी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं। तेजस्वी का हाथ उठाकर भोजपुरी में कहना कि बतावा लोगिन तहरा लोगिन के कैसन सरकार चाहिए, हिंदू मुस्लिम वाला कि नौकरी वाला, और उसके बाद अभ्यर्थियों का दोनों हाथ उठाकर जवाब देना कि हमरा नौकरी वाला सरकार चाहिए, ये सब बयान फिलहाल इतिहास रच रहा है। पूरी कहानी आपको बताएंगे, तेजस्वी यादव के भाषण का जिक्र करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाने का वादा करती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम सकते हैं। अब लौटते हैं तेजस्वी यादव के उस दमदार भाषण पर, जिस भाषण को सुनकर आपके अंदर भी जोश आ जाएगा और अगर आप बिहारी हैं तो आपको कुछ मिनट के लिए लगेगा कि वाकई में तेजस्वी यादव के पास विजन है, उनके पास प्लान है, उनके पास मिशन है और उनके पास डेवलपमेंट का एक खाका है। वो खाका जिसके बाद तेजस्वी यादव हमेशा किया करते हैं। अब आइए सुनिए ध्यान से कि तेजस्वी यादव क्या कह रहे थे। तेजस्वी यादव मंच पर चढ़ते हैं और कहते हैं कि आप लोग बताइए कि आप लोगों को कैसा सरकार चाहिए, नौकरी देने वाला सरकार या फिर हिंदू मुस्लिम करने वाला सरकार। एक साथ पच्चीस हजार अभ्यर्थी अपना हाथ उठाकर कहते हैं हमको नौकरी वाला सरकार चाहिए। उसके बाद तेजस्वी कहते हैं कि आपको नियुक्ति पत्र मिल गया है तो ऐसा बात नहीं है कि सब कुछ हो गया है, आपके ऊपर बिहार के दो करोड़ बच्चों के भविष्य की जिम्मेदारी है, आपको ख्याल रखना है उनके भविष्य का, आपको ख्याल रखना है उनके शिक्षा का। और फिर तेजस्वी कहते हैं कि you are responsible for quality education in Bihar. महज इस एक लाइन की अंग्रेजी सुनकर शिक्षकों में ऐसा जोश आता है कि वो लोग चिल्लाकर तेजस्वी का स्वागत करते हैं और इसका मतलब ये था कि वो बहुत खुश थे।
इसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि जो बहाली रुकी हुई है वो बहाली फिर से दूसरे फेज में आएगी। और उसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि अगर केंद्र की सरकार हमारी थोड़ी बहुत भी मदद कर देती तो हम लोग और भी आगे होते। तेजस्वी यादव गिनवाते हैं कि भारत के अन्य राज्यों के मुकाबले बिहार की स्थिति क्या है। वो बताते हैं कि कैसे हमारा जीडीपी और हमारा ग्रोथ अभी भारत में लमसम सबसे ज्यादा है और ये बात डेटा के हिसाब से सही भी है। और तेजस्वी प्रसाद यादव ये सब चीज का जैसे जैसे जिक्र कर रहे थे वैसे वैसे गांधी मैदान में बैठे शिक्षक का जो अभ्यर्थी थे, जो नियुक्ति पत्र पा चुके थे, वो बेकाबू हो रहे थे। और ये दृश्य ये बता रहा था कि तेजस्वी यादव की स्वीकार्यता बिहार में कितनी बढ़ गई है। मिला जुलाकर कल का दिन वाकई में महागठबंधन की सरकार के लिए गजब का दिन था। तेजस्वी यादव से लेकर नीतीश कुमार तक इन सब लोगों ने शानदार भाषण दिया। सबने बताया कि कैसे भारत के राज्य में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक बार एक, एक मंत्रालय की तरफ से एक लाख बीस हजार नियुक्तियां की गई हैं। एक ही दिन में सबको नियुक्ति पत्र बांट दिया गया है। मामला कोर्ट नहीं गया, कुछ भी मामला फंसा नहीं। मतलब उन्होंने कहा अभ्यर्थियों को तेजस्वी ने कि चट मंगनी पट ब्याह आप लोग कर लीजिए, मतलब कि अब आपको सब कुछ सेटल कर दिया है हमने। और ये सब चुनाव में वाकई में तेजस्वी यादव को बहुत काम आने वाला है। बाकी आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, फिर जल्दी मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।